नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम है कृतिका और आज मैं आप लोगों के लिए लेक्चर लेकर आई हूँ Himachal Pradesh Budget के ऊपर। तो 4 मार्च को आपका ईयर 2022-23 का बजट दिया गया। तो हिमाचल के एग्जाम्स की अगर हम बात करें, एक इकोनॉमिक सर्वे और बजट, ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रहते हैं, अच्छे खासे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, तो आज वही हम देखने वाले हैं। अभी एक जो बजट है उसमें दो पार्ट्स रहते हैं। एक होता है आपका स्टेटिस्टिकल एनालिसिस, यानी कि आंकड़े जो हैं, कितने का आपका बजट था, फिर उसमें रिसीट्स, एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू, ये सारी चीजें विद दी कि ये क्या क्या होता है, ये आपका स्टेटिस्टिकल एनालिसिस हो गया। फिर आता है आपका new Schemes, यानी कि बहुत सारी नई स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, कुछ जो स्कीम्स ऑलरेडी चल रही हैं उनमें चेंजेस लाए जाते हैं, एलोकेशन जो है चेंज किया जाता है। सोशल सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो पेंशन के एजेस के ऊपर और एलोकेशन को चेंज किया जाता है, तो वो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो ऑलरेडी स्टैट्स की अगर मैं बात करूं तो वो हमारे जो इकोनॉमी के सीनियर फैकल्टी हैं उन्होंने ऑलरेडी कवर किया है, इस वीडियो को आप देख सकते हैं, इसमें समरी और एनालिसिस प्रॉपरली किया गया है। उसके अलावा आज हम स्कीम्स देखने वाले हैं। तो बजट की अगर मैं बात करूं, इसमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम क्या है कि बजट और इकोनॉमिक सर्वे दोनों ही कि लंबे डॉक्यूमेंट्स हैं, तो होता तो ये सभी के पास में है, लेकिन अब पता नहीं है कि एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट होता है, तो उसी के लिए आज मैं आपको हेल्प करने वाली हूँ। एंड तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तो जैसे कि आपकी स्पीच है वो है एक लंबी सी स्पीच, उसको शुरू किया गया सेवा और सिद्धि के 4 साल समृद्धि के, तो इन्हीं सालों में बहुत सारी चीजें की गई, वो भी हम देखेंगे, तो आखिरी तक वीडियो जरूर देखिएगा। इन लेक्चर्स के पीडीएफ आपको हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहां पे स्टडी मटेरियल नाम का सेक्शन बना होगा, वहां पर आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा अगर आप और भी कोई तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर फ्री पेड दोनों ही कोर्सेज आपको मिलते हैं, test series and everything, do check it out once. ठीक है जी। तो सबसे पहले बजट के हाईलाइट्स की अगर मैं बात करूं तो ये है आपका बजट एट अ ग्लांस। यहाँ पर जो आपका अगेन बजट साइज था वो था 51 करोड़ 365 लाख एंड ये आपके रिसीट्स हैं, एक्सपेंडिचर हैं, ये आपके सर ने ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं, उसको आप आई बटन में वीडियो रहेगा उसको देख लीजिएगा। तो अगेन जो आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ वो उसके जो मेन मुद्दे थे, जो 9 पॉइंट्स थे उन वो ये थे, इनके ऊपर बात की गई। तो सबसे पहले सोशल सिक्योरिटी, जो आपकी पेंशन हैं, इंडियन एक्सप्रेस में आपका बड़ा सा एक आर्टिकल भी आया था, वहां पर बताया गया कि किस तरीके से सोशल सिक्योरिटी के ऊपर ज्यादा फोकस किया गया है, तो वो हम देखेंगे। Child women welfare and empowerment, पहली बार ऐसा हुआ कि जेंडर स्टेटमेंट भी दिया गया। फिर आपके एजुकेशन है, हेल्थ है, फार्मर्स को किस तरीके से उनका इनकम इंक्रीज किया जाए, basic infrastructure, digitisation and environment. अभी इन डायरेक्टली इन मुद्दों के ऊपर आगे बढ़ने से पहले, कूदने से पहले मैं आपको कुछ और भी पॉइंट्स बताने वाली हूँ जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो सबसे पहले जो आपकी एमएलए प्रायोरिटी स्कीम्स हैं उन उसको नाबार्ड फंड करता है और उसको इंक्रीज किया गया है 150 करोड़ के लिए। तो ये तो हो गया फिगर। उसके अलावा इसमें एमएलए जो है रोपवेज को भी इंक्लूड कर सकते हैं, पहले ऐसा नहीं था, तो नया इंक्लूड क्या है आपके रोपवेज। फिर आपकी विधायक क्षेत्र विकास निधि योजना है, इसमें इसमें सबसे पहले इसकी एलोकेशन बढ़ाकर दो करोड़ रुपए कर दी गई और इसमें जो आपके मेंबर्स हैं वो शहीदी द्वार बना सकते हैं, यानी कि जो भी मार्टियर्स हैं, शहीद हैं, उनको कमेमोरेट करने के लिए यहाँ पर शहीदी द्वार वो लोग बना सकते हैं। अभी again I am gonna tell you कि बजट में दो चीजें हमें देखने को मिलती है। एक थोड़ा वेग सा पॉइंट होता है, जैसे कि हम ये बनाएंगे, वो बनाएंगे, या फिर ये बनाया गया, इस तरीके के। इंपॉर्टेंट सिर्फ आपके लिए वो है जहां पर प्लेस मेंशन किया गया है कि हम जैसे नया स्कूल बनाने वाले हैं, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोलने वाले हैं, तो मंडी में खोलने वाले हैं तो मंडी, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर जो एलोकेशन है वो बढ़ाई गई, वो इंपॉर्टेंट है। अब जैसे ये सारे वेग से पॉइंट है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नाइन रोजगार मेला, one twenty campus interview will be organised, ये वेग हो गए, ये आपसे एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। फिर आगे आपके ये वाले पॉइंट्स, अभी ये देखो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दो साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन खोले जाएंगे, एक मंडी में एक धर्मशाला में। तो डायरेक्ट प्री का क्वेश्चन बन जाएगा, कहां पर खोले जाएंगे, मंडी और धर्मशाला। चार आपके नए फायर स्टेशन, सब स्टेशन खोले जाएंगे और जो ऑलरेडी चल रहे फायर स्टेशन हैं उनको अपग्रेड किया जाएगा। तो ये आपका इंपॉर्टेंट यहाँ पर है। जो लता मंगेशकर जी हैं उनको श्रद्धांजलि देने के लिए लता मंगेशकर म्यूजिक कॉलेज भी एस्टैब्लिश किया जाएगा। तो अब अगेन इसकी लोकेशन नहीं दी गई है, लेकिन एज अ ट्रिब्यूट उसको यहाँ पर किया जाएगा। एक नया हम अवार्ड भी शुरू करने वाले हैं उनके नाम पे, लता मंगेशकर स्मृति राज्य सम्मान। तो ये एक इंपॉर्टेंट आपका और पॉइंट बन जाता है। देन आ जाते हैं हम लोग अगेन जो हमारे नाइन पॉइंट्स थे कि उन उन एरियाज में क्या क्या किया गया और क्या क्या चेंजेस आपके इस साल के बजट में हमें देखने को मिले। तो सबसे पहले सोशल सिक्योरिटी से, सोशल सिक्योरिटी में बहुत सारे पॉइंट्स हमें देखने को मिलेंगे कि पेंशन जो है पंद्रह सौ से तीन हजार की गई, जो आपके हजार थे पंद्रह सौ की गई, उसको छोड़ देना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एक है आपका कि जो भी सिक्सटी ईयर्स से ऊपर हैं लोग, सभी को यहाँ पर पेंशन, ओल्ड एज पेंशन दी जाएगी। देन इज आपके कोई भी योजना, कोई भी स्कीम को मेंशन किया गया, तो अटल पेंशन योजना जो है उसके अंतर्गत यहाँ पर आपकी पेंशन बढ़ा दी गई है थ्री थाउजेंड पर एनम, और इसके कितने बेनिफिशियरीज हैं, इसके एक लाख से डेढ़ लाख बेनिफिशियरी प्रदेश में हैं।
नेक्स्ट आ गया आपका child women welfare and empowerment and welfarement of the other sections. तो पहली बार ऐसा हुआ कि जेंडर बजट स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया। यहाँ पर एक हम स्कीम जानते हैं गृहिणी सुविधा योजना, जो नेशनल लेवल पर उज्ज्वला योजना चल रही है, इसमें हम गैस कनेक्शन देते हैं। इसमें अभी एक एडिशनल फ्री सिलेंडर भी दिया जाएगा। फिर आ गया आपका मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना। इसमें आप जो आपकी विमेन हैं उन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को 25,000 का एडिशनल ग्रांट दिया जाएगा। तो इस बार जैसे हमने देखा था बहुत सारे एग्जाम्स में क्या किया था कि एक तरफ बहुत सारी स्कीम्स लिखी गई थी और दूसरी तरफ क्या थे कि वो किससे रिलेशन रखती हैं, क्या क्या उसमें किया जाता है। तो आपको याद रखना है इनके नाम, मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना। नेक्स्ट आ गई आपकी मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना। इसमें अगर आप कोई भी नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं एज एन एंटरप्रेन्योर तो आपको सब्सिडी दी जाती है। इसमें विमेन की सब्सिडी इंक्रीज की गई टू 25% और जो आपके एस सी एस टी है और जो आपके स्पेशली एबल्ड लोग हैं उन लोगों के लिए कितनी है, 30% सब्सिडी इसके अंडर दी जाती है। तो इसको भी आप एक बार देख सकते हैं। दो नई स्कीम्स यहाँ पर शुरू की गई। एक है आपकी मुख्यमंत्री बाल सुपोषण योजना, यानी कि हमने अभी थोड़े दिन पहले एक न्यूज भी देखी कि स्टंटिंग और वास्टिंग के केसेस हिमाचल में बहुत बुरी तरह से बढ़ रहे हैं, माल न्यूट्रिशन ज्यादा देखने को मिल रहा है। तो उसी को एलिमिनेट करने के लिए यहाँ पर एक नई योजना चलाई गई है जिसका नाम है मुख्यमंत्री बाल सुपोषण योजना। नेक्स्ट हमारी नई स्कीम है मुख्यमंत्री असहाय बाल पुनर्वास योजना। इसमें जो भी बेसहारा बेसहाय बच्चे हैं उनको प्रॉपर एक जगह दी जाएगी रहने के लिए, असहाय लोगों के लिए रिहैबिलिटेट उनको किया जाएगा और प्रॉपर क्या एजुकेशन उनको दी जाएगी। तो ये बच्चों के लिए है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं quality education and increase in scholarship. तो बहुत सारी स्कॉलरशिप ऑलरेडी हिमाचल में चल रही हैं, कुछ और यहाँ पर शुरू हुई हैं, उनके नाम याद रखने हैं। तो सबसे पहली आ गई आपकी श्रेष्ठ शिक्षा गुणवत्ता प्रोत्साहन योजना। इसमें आपके कैश अवार्ड दिए जाएंगे जो भी आपके स्कूल में रैंक करते हैं, टॉप रैंकर्स हैं। फिर आगे आपका बाल प्रतिभा स्कॉलरशिप योजना, इसमें जो 500 मेरिटोरियस स्टूडेंट है क्लास 3 के, उनको 3000 रुपए पर एनम दिया जाएगा। अब देखो स्टेटमेंट इसमें अगर बन जाती है कि बाल प्रतिभा स्कॉलरशिप योजना के ऊपर 4 पॉइंट्स दिए जाते हैं, इसमें 2000 रुपए दिए जाते हैं, इसमें आपके क्लास 6 टू 7 है, तो ये दोनों इनकरेक्ट हो जाएंगे क्योंकि हमें अभी स्टेटमेंट बेस्ड ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो ये याद रखना है कि ये थर्ड क्लास के बच्चों के लिए है। नेक्स्ट आ गई आपकी मुख्यमंत्री शोध प्रोत्साहन योजना। इसमें भी अगेन जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं ये उनके लिए है, उनको इसमें 3000 पर एनम दिए जा रहे हैं। नेक्स्ट आ गया आपका कि career counselling and guiding cells will be set up. Again ये एग्जाम के लिए जरूरी नहीं है, ये सिर्फ एक प्रॉमिस है काइंड ऑफ कि इसको खोला जाएगा, तो ये एग्जाम में कुछ नहीं इससे पूछ सकते।
नेक्स्ट आ गया हमारा हेल्थ सर्विसेज के लिए। तो हेल्थ सर्विसेज में सबसे पहले तो जो हिम केयर है उसके लिए रजिस्ट्रेशन करने का एक टाइम रहता है, उसको थ्रू आउट द ईयर कर दिया गया कि कभी भी आप उसके लिए यहाँ पर आ, क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसको रीन्यूएबल बना दिया गया, यानी कि जैसे जो भी आपका उसका अमाउंट था वो आपने एक साल के अंदर अंदर यूज कर दिया तो अगले तीन साल के बाद उसको वापस से जो है यहाँ पर वापस से आप उस अमाउंट को यूज कर सकते हैं किसी भी तरीके की डिजीज को क्योर करने के लिए, और बहुत सारी जो हिम केयर की अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा मुख्यमंत्री मोबाइल क्लिनिक स्कीम। तो यहाँ पर एक और स्कीम हम देख रहे हैं, इसको इंट्रोड्यूस किया गया door to door health services देने के लिए, क्योंकि स्पेशली हमने क्या देखा, रूरल पॉपुलेशन है बहुत बड़ी और स्पेशली कोविड के टाइम से बहुत मुश्किल था उन लोगों के साथ में इंटरैक्ट करना, तो इसी के लिए यहाँ पर ये मुख्यमंत्री मोबाइल क्लिनिक स्कीम स्टार्ट की गई है। और भी कुछ न्यूज है, जैसे आपका नेर चौक है, टांडा है, यहाँ पर कुछ नई नई फैसिलिटीज जैसे पीईटी स्कैन है, फिर आपकी एक टाइप की ये रेडिएशन थेरेपी है, ये सारी चीजें फैसिलिटीज यहाँ पर दी जा रही है, स्टार्ट किए जा रहे हैं। जैसे नेर चौक में आपका लैक्टेशन मैनेजमेंट सेंटर भी खोला जा रहा है। सो, ये आपकी हेल्थ सर्विसेज को लेकर आ गया। फार्मर्स की अगर मैं बात करूं तो बजट में कुछ खास देखने को नहीं मिला। ये थोड़ी सी हम कह सकते हैं वेग वाली स्टेटमेंट ही है जो आप लाइक एज ए हम कह सकते हैं वहाँ के रेजिडेंट्स भी इसमें कुछ बड़ा है नहीं, फार्मर्स के लिए भी कुछ नहीं था। लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पे वापस से आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमने जैसे कहा कि हम एक और फ्लावर मंडी बनाएंगे, तो फ्लावर मंडी फ्लोरिकल्चर को हम बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। एक ऑलरेडी खुल चुकी है परमाणु में, एक और खोली जाएगी, लेकिन कहाँ खोली जाएगी सिंस ये नहीं है तो अभी it's gonna take a while. यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट है that is Satyanand Stokes trail, इसको यहाँ पर डेवलप किया जाएगा, जिसमें कोटगढ़, थानाधार और आपके शिमला डिस्ट्रिक्ट के एरियाज जो हैं उनको ज्वाइन किया जाएगा, एक ट्रेल बनाया जाएगा। अब ये किसके ऊपर बनेगा? मोस्ट प्रोबेबली हॉर्टिकल्चर से ही रिलेटेड होगा, क्योंकि he was the one who introduced apple there Kotgarh में, तो ये मोस्ट प्रोबेबली आपका एप्पल पे ही होना चाहिए। लेकिन आपको बस ये याद रखना है कि सत्यानंद स्टोक्स ट्रेल कोटगढ़, थानाधार और शिमला के एडजॉइनिंग एरियाज को यहाँ पर ये बनाई जाएगी। तो ये आपका फार्मर्स था। यहाँ पर पांच बड़ी काउ सेंचुरीज भी खोली जा रही हैं और एक अच्छा खासा अमाउंट इनके लिए दिया गया है। इसकी अरेंजमेंट को हम गोपाल के अंडर यहाँ पर ये सेंचुरीज खोली जाएंगी, तो नाम याद होना चाहिए गोपाल। दो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी खोले जाएंगे, एक शिलारू में, एक आपका पालमपुर में, under the horticulture development project. तो शिलारू आपका शिमला में आ गया, पालमपुर आपका कांगड़ा में आ गया। तो ये आपको याद रखना है कि हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंदर कौन सी ऐसी दो जगह है जहां पर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोले जा रहे हैं, शिलारू और पालमपुर। ठीक है जी। दो नए मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट्स भी खोले जा रहे हैं, वो है आपका एक दत्तनगर में, एक चक्कर मंडी में। तो ये आपके इंपॉर्टेंट जगह हैं जिनको याद रखना है।
इंफ्रास्ट्रक्चर की अब बात कर लेते हैं। यहाँ पर चार रोपवे आपके कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे under Parvatmala national ropeway development programme. तो ये हमें हम ये बहुत टाइम से सुन रहे हैं क्योंकि बहुत कंजस्टेड हो गए हैं एरिया, इसकी वजह से रोपवेज को काफी ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है। नाम याद रखना है इसका, और इकोनॉमिक सर्वे में वो चार नाम भी दिए गए हैं जो हम ये कंस्ट्रक्ट करवाने वाले हैं। इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट पॉलिसी 2019 जो आपकी राइजिंग हिमाचल राइजिंग हिमाचल 2019 में आई थी, उसको एक्सटेंड कर दिया गया है टू 2025। इसको मैंने ऑलरेडी कवर किया है, इंडस्ट्रीज के ऊपर ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन इससे क्लियर हो जाते हैं। इसको आप देख सकते हैं, आई बटन में भी आपको वीडियो मिल जाएगा, तो दैट विल बी हेल्पफुल 2025 तक अगर आप एग्जाम देने वाले हो तो यही काम आने वाली है। ठीक है जी। नालागढ़ में एक मेडिकल डिवाइस पार्क भी खोला जा रहा है जो कि बहुत सारे लोगों को यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट देने वाला है। नेक्स्ट आ गया आपका डिजिटाइजेशन। तो अभी इसमें आपकी एक न्यू स्कीम जो आपके चार पिलर्स हैं उसके ऊपर बेस्ड इसको स्टार्ट किया गया, तो ये ऑलरेडी आपका डीजीसीए ने चला के रखी है। यहाँ पर ड्रोन्स को जो एक्टिविटी है उसको इंक्रीज किया जाएगा, governance and reforms using drones जिसको हम गरुड़ कह रहे हैं। अब ये एक डिजिटल लाइब्रेरी बनाई जाएगी और एक फैमिली रजिस्ट्रार डेटाबेस बनाया जाएगा। तो इनके ऊपर अगेन कोई Information है नहीं, तो ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ आपको ये याद रखना है कि ये हमने यहाँ पर शुरू किया है। लास्ट था आपका नेचुरल रिसोर्सेज एंड एनवायरनमेंट। तो अगेन यहाँ पर हम क्या कहते हैं कि हमारे जितने भी आ, हम चीज यूज कर रहे हैं एनर्जी, उसको हम सारी ग्रीन एनर्जी यूज करेंगे रिन्यूएबल सोर्सेज से जो जनरेट हुई है बाय 2030। तो ये आपका रहेगा और हम चाहते हैं कि हम हिमाचल जो है पहला ग्रीन स्टेट बने कंट्री का। अगेन हम और बहुत सारी चीजें करना चाहते हैं जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हम करेंगे। फ्यूचरिस्टिक अप्रोचेस हैं, मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, वहां पर आप लोग लिख सकते हैं कि इस तरीके के पायलट बेसिस पे हम प्लाज्मा टेक्नोलॉजी को भी यहाँ पर यूज कर रहे हैं, इस तरीके के प्लांट्स भी कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी की अगर बात करें तो ये मेन मुद्दा था कि इलेक्ट्रिसिटी बहुत आपकी सस्ती कर दी गई। जो पहले 60 यूनिट्स हैं they are free of cost, उसके बाद आपके 61 टू 125 यूनिट्स एक रुपए यूनिट रहेंगे, वेयर एज फार्मर्स के लिए इट विल बी 30 पैसे पर यूनिट। सो बिजली जो है वो काफी ज्यादा सस्ती कर दी गई। आपके दो न्यू रीजनल ऑफिसेस भी खोले जाएंगे Himachal Pradesh pollution control board के, तो वो आपके मंडी में और ऊना में खोले जाएंगे। So that is it for today. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Do like, share and subscribe. उसके अलावा do click the bell icon because हम लोग इकोनॉमिक सर्वे भी कवर करने वाले हैं सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि वो जो है आपको एग्जाम में हेल्प कर सके। So all the very best and I will see you.